नमस्कार, मैं Praveen bajpai अपने YouTube channel math with Praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। ये वीडियो उन एस्पिरेंट के लिए जो SSC CGL 2022 tier-2 यानी कि मेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा आपके पास टाइम नहीं बचा हुआ है, 2 तारीख से आपका मेंस का एग्जाम स्टार्ट हो रहा है। तो आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं कि मॉक टेस्ट में अगर आपका score नहीं बढ़ रहा है, बहुत ज़्यादा score आप नहीं कर पा रहे हो, तो, तो क्या आपका selection होगा या नहीं होगा और आपको क्या करना चाहिए, आपके लिए best advice क्या है। देखिए, मैं यहाँ पे सिर्फ आपको ये कहना चाहता हूँ, देखो मॉक टेस्ट से अपना जो रियल एग्जाम है उसको कंपेयर मत करो। थोड़ा बहुत हाँ आइडिया लेने के लिए आप कर सकते हो, क्योंकि हाँ मॉक टेस्ट से चीज़ें होती हैं कि अगर आप मॉक टेस्ट में बेहतर करते हो तो आप एग्जाम में भी बेहतर करोगे, लेकिन ये बात 100% करेक्ट नहीं है। और इसके ढेर सारे एग्जाम्पल मैं आपको दे सकता हूँ कि मॉक टेस्ट में स्टूडेंट का score अच्छा नहीं है लेकिन उन्होंने बहुत अच्छा किया। अब इसमें कमी क्या होती है, देखिए अलग-अलग कंपनियां जो है मॉक टेस्ट बनाती हैं, मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, और उनका जो पैटर्न रहता है, सोचने का जो तरीका है वो ये रहता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा टफ क्वेश्चन दें वहाँ पे, तो उससे उसके बेसिस पे हो सकता है कि आपका score बेहतर ना आ रहा हो। तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि आप ऐसा नहीं कि अगर आप मॉक टेस्ट में बहुत अच्छा score नहीं कर पा रहे हो, आपका 300 से ज़्यादा नहीं बढ़ पा रहा है, 280, 250 से 280 के आसपास आ रहा है, तो क्या आपका selection नहीं होगा? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और ये विचार जो अपने दिमाग से निकाल दो, क्योंकि मॉक टेस्ट हो सकता है आपके लिए निगेटिव तरीके से काम करे, तो बहुत ज़्यादा इस पर डिपेंडेंट भी नहीं रहना है, ठीक है। और मॉक टेस्ट आप अलग-अलग भी दे सकते हो, ठीक है, जैसे कि किसी कंपनी का अगर आप दे रहे हो तो फिर दूसरा का भी ट्राई करो, ठीक है, तो ये सब कर सकते हो। बाकी मॉक टेस्ट पे बहुत ज़्यादा आपको डिपेंडेंट नहीं रहना और इससे आप अपना जो रियल score है उसको रिलेट मत करो। आपके लिए best advice क्या है, सबसे पहला जो काम है वो है कि अपने ऊपर बिलीव रखिए। बस आपको ये सोच के प्रिपरेशन करनी है और जब एग्जाम देने जाओगे तो बस ये सोचना है कि जो भी मैंने पढ़ा है मैं अपना बेस्ट करके आऊँगा। जितने भी लोग यहाँ पे एग्जाम देने आए हैं उन सब में मैं अपना बेस्ट करके आऊँगा और मतलब मैं ऐसा पेपर करूंगा ताकि मुझे बाद में रिग्रेट ना रहे, ठीक है। अपना वहाँ पे बेस्ट आउटपुट आपको देना है। अगर आपको लगता है किसी क्वेश्चन पे आपको रिस्क लेना है तो रिस्क भी थोड़ा बहुत कैलकुलेटिव रिस्क जो है वो आपका चल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा जो अगला काम करना है आपको वो मॉक टेस्ट के ही पीछे नहीं भागना है। अपना जो कंप्लीट रिवीजन है, जो आपने अभी तक पढ़ा है, उसको अच्छे तरीके से रिवाइज भी करना बहुत ज़रूरी है। नया कुछ भी मत पढ़ो, लेकिन जो पढ़ा है उसे आप रिवाइज करो। जैसे इंग्लिश में जो वोकैब वाला सेक्शन है, जैसे वन वर्ड है, आपके इडियम एंड फ्रेजेस हैं, सिनोनियम एंटोनियम, या जो एरर वाला सेक्शन है, पूरा पार्ट ऑफ स्पीच, इसको अच्छे तरीके से जो भी आपने नोट्स बनाए, जो भी सोर्स है आपका, उससे आप उसको रिवाइज करो, ठीक है। तो आप इंग्लिश में क्या है रिवीजन करो जो वोकैब सेक्शन है, उसके अलावा कुछ पैसेज वगैरह आप ले लो, उनका उनको जो है उनके आंसर्स देने का या उसको रीडिंग करने का प्रयास करो। उसके अलावा मैथ्स में देखो कि कौन कौन से टॉपिक हैं जहाँ पे आपको प्रॉब्लम होती है, अपना उसका रिवीजन कर लो, ठीक है। रीजनिंग जो है, मैथ्स और रीजनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें आपको कोई भी कमी नहीं छोड़नी है, क्योंकि यही आपके स्कोर को बूस्ट करेंगे। जो मेन आपका स्कोर बूस्ट होगा वो इसी के बेसिस पे होगा, तो इसको बिल्कुल इग्नोर नहीं करना और जहाँ पे आपको कमी लग रही है उसको आप सुधार लो, ठीक है, चाहे रीजनिंग में हो चाहे मैथ्स में हो, ठीक है। ऐसे जीएस में आप क्या करो कि करंट अफेयर्स आप प्रिपेयर कर लो, उसमें सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल क्या क्या प्ले करेगा कि जैसे जीडी का एग्जाम ओवर हुआ तो आंसर की आ चुकी है, तो जीडी के देख डालो जितने भी जीएस के क्वेश्चन है, करंट देखो किस तरीके का ssc पूछ रही है, ठीक है, तो वहाँ से आपको आइडिया मिलेगा। उसके अलावा जो करंट अफेयर्स की मतलब बहुत ज़्यादा इस पर टाइम नहीं देना है, एक साल दो साल पुरानी जो वीडियो है वो आप देख डालो कि एक साल की पूरी करंट अफेयर्स जो है एक वीडियो में, तो दो तीन बार जब देखेंगे वीडियो तो आराम से आपका दो साल तक अगर करंट अफेयर्स पढ़ लोगे तो मुझे लगता है चार पाँच घंटे में आप उसे कर सकते हो। तो फोकस आपका क्या होना चाहिए, रिवीजन पे होना चाहिए, और आप मतलब ऑनलाइन के साथ साथ ऑफलाइन भी प्रैक्टिस करो, ठीक है, वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, ठीक है। तो मॉक टेस्ट से ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा मतलब आपको इस पर डिपेंडेंट हो, हो जाना है कि मॉक टेस्ट में अच्छा score नहीं आ रहा तो आपका selection नहीं होगा, ये बात बिल्कुल भी सही नहीं है। और अगर आपका score बहुत अच्छा नहीं आ रहा है तो मॉक टेस्ट आप आप अवॉइड कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, आप अपना प्रैक्टिस पे ध्यान दो, मतलब जो अपना रिवीजन है उसको करो, और बाकी बस ये सोचो कि मैं बेस्ट करके आऊँगा, ठीक है। आप सेक्शन वाइज भी कर सकते हो, बाकी मॉक टेस्ट को लाइटली लो, इतना बहुत ज़्यादा आपको इसे प्रेशराइज नहीं करना। उसके अलावा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप टाइपिंग को इग्नोर मत करिए, टाइपिंग की प्रैक्टिस करते रहिए। टाइपिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ढेर सारे बच्चे टाइपिंग वजह से इस बार छटनी होंगे, तो एक घंटे सुबह एक घंटे शाम को करिए। ऑफलाइन टाइपिंग का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रहता है, और ऑफ और टाइपिंग में भी कंटेंट वो प्रैक्टिस करो जो एग्जाम के पैटर्न पे, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट आपको कंटेंट टाइप करने की ज़रूरत नहीं है। तो टाइपिंग आप सुबह शाम करते रहो। उसके अलावा अपना जो कंप्लीट रिवीजन है वो कर लो, जो भी आपने अभी तक पढ़ा है उसको रिवाइज आप कर लो अच्छे से, और मॉक टेस्ट आप देते रहो। किसी भी आप कंपनी का देना चाहो वो दे सकते हो, उस पर कोई मतलब वो चीज़ें ज़रूरी नहीं है, मैंडेटरी नहीं है कि आप कोई पार्टिकुलर ही दो, ठीक है। लेकिन बहुत ज़्यादा आपको इस पर डिपेंडेंट नहीं रहना है कि हाँ इस पर score नहीं आ रहा तो मतलब वहाँ पे भी नहीं आएगा। और मैं आपको सलाह दूंगा कि दो चार दिन जब एग्ज़ाम के आपके बचे तो इसे मॉक टेस्ट देना आप छोड़ दो, ठीक है। उसके अलावा अगर आपका दो तारीख के बाद एग्ज़ाम लगे, ठीक है, तो आप जो एग्ज़ाम हो रहे हैं मतलब जो हो जाएंगे एग्ज़ाम, उनके एनालिसिस को जरूर देखना, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि सारी जानकारी आप अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। अगर आप मतलब इन बातों को इंप्लीमेंट करेंगे तो आपको फ़ायदा डेफिनेटली होगा, ठीक है। करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना है। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।